नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel job vacancy updates के अंदर। और आज आपके लिए एक बहुत बढ़िया रिक्रूटमेंट अपडेट लेकर आया हूं, जिसके अंदर कैंडिडेट्स ने अप्लाई भी कर लिया और काफ़ी सारे क्वेश्चंस हैं उनके, जो कि Post Office GDS की भर्ती को लेकर के हम किस किस राज्य से अप्लाई करें और हमारे इतने परसेंटेज हैं तो क्या हमारी सिलेक्शन होगी इसके अंदर, अगर सिलेक्शन होगी तो कोई प्रॉब्लम तो नहीं आएगी, हमें बाद में पछताना तो नहीं पड़ेगा। सो ऐसी जितने भी क्वेश्चंस हैं उन क्वेश्चंस के सारे आंसर मैं इस वीडियो में देने वाला हूँ। सो कंप्लीट मैं आपको इसके अंदर जो है आंसर और प्लस आपके सारे डाउट क्लियर करूँगा। सो वीडियो को एंड तक पूरा ज़रूर देखिएगा और आपके इसके अलावा कोई और भी क्वेश्चन है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके कर सकते हैं। और इस वीडियो को देखने के बाद आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे और आपको पता लग जाएगा आपको कहाँ से अप्लाई करना है। आपके अगर कम परसेंटेज है तो कहाँ से अप्लाई करना है, अगर ज़्यादा परसेंटेज है तो अप्लाई करना है किसी और राज्य से आप अप्लाई कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं, आपको अप्लाई करना भी चाहिए या नहीं करना चाहिए, वो पूरी अपडेट मैं आपको इस वीडियो में दूंगा। सो आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम आ रहे हैं तो चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब और साथ के साथ बेल आइकन भी दबा लीजिएगा, जिससे आपको हर एक रिक्रूटमेंट अपडेट आपके मोबाइल में मिलती रहेंगे और समय रहते आप इसके लिए अप्लाई भी कर पाएंगे। वैकेंसीज़ की बात करूं तो और बहुत सारी वैकेंसीज आउट हो चुकी हैं जिनको आप हमारी वेबसाइट पर जाके अप्लाई कर सकते हैं, जिसके लिए सिंपली आपको क्या करना होगा, आपको जाना है गूगल में और वहीं पर जाके आपको टाइप करना होगा जो कि Meet Academy dot X Y Z. First number पर आपको हमारी वेबसाइट मिल जाएगी, वहीं से सारे आपको जॉब रिलेटेड अपडेट्स जो हैं वो मिलते ही रहेंगे। सो चलिए मैं आपको ले चलता हूँ रिक्रूटमेंट अपडेट की ओर और वहीं पर जाके बाकी की इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करता हूँ। सबसे पहले बात कर लेते हैं रिक्रूटमेंट के बारे में। सबसे पहले ये रिक्रूटमेंट जो है इंडिया पोस्ट की तरफ से आउट किया गया है और इसके लिए ऑल, ऑल एलिजिबल हैं कैंडिडेट, ऑल इंडिया से आप किसी भी स्टेट से हैं तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। मेल एंड फीमेल दोनों ही कैंडिडेट इसके लिए एलिजिबल हैं और सैलरी इसके अंदर आपकी twenty nine thousand nine hundred eighty rupees रहने वाली है। टेंथ ट्वेल्थ वाले कैंडिडेट जो हैं इसके लिए एलिजिबल हैं, मेल एंड फीमेल दोनों ही अप्लाई कर सकते हैं। अगर मैं बात करूं इसके अंदर पोस्ट की तो ये ग्रामीण डाक सेवक की वैकेंसीज हैं जिसके लिए सैलरी आपकी ट्वेंटी नाइन थाउजेंड रहने वाली है। नंबर ऑफ पोस्ट की बात करें तो forty thousand eight hundred eighty six vacancies जो है टोटल इसके अंदर आउट हुई हैं और इसको सर्कल वाइज जो है इन्होंने बाइफर्केट किया हुआ है। तो जैसे मैंने आपको बताया सिलेक्शन इसमें आपकी सबसे पहले तो मेरिट बेसिस पे होने वाली है। टेंथ ट्वेल्थ एंड ग्रेजुएशन वाले अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन आपका बेसिक जो है टेंथ पास होना ज़रूरी होगा। अगर मैं बात करूँ इसके लिए अप्लाई कैसे करना है तो ऑनलाइन आपको अप्लाई करना होगा। एज लिमिट की बात करें एटीन टू फोर्टी ईयर तक के कैंडिडेट एलिजिबल हैं। ओबीसी को तीन साल का रिलैक्सेशन है, पर्सनल विद डिसेबिलिटी को दस साल का है, पर्सनल डिसेबिलिटी प्लस ओबीसी को थर्टीन ईयर का है, पर्सनल विद डिसेबिलिटी वाले candidate S C S T candidate को फिफ्टीन ईयर का एज रिलैक्सेशन दिया जाएगा।
और आपको अगर ऑनलाइन अप्लाई करना है, नहीं पता लग पा रहा, तो आप इस वाली वीडियो को प्ले करके देख सकते हैं। ये डायरेक्ट आपको यूट्यूब पे मिल जाएगी, मैं लिंक भी इस पोस्ट का आपको दे दूंगा, वहीं से आप प्ले करके स्टेप बाय स्टेप अप्लाई कर सकते हैं। और इसके लिए अप्लाई करना जो है आपका ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है ट्वेंटी सेवन जन से, ठीक है, और लास्ट डेट एटीन फेब two thousand twenty three इसके लिए रहने वाली है। अब अगर बात करें इसके लिए आपकी एप्लीकेशन फ़ी की, जनरल ओबीसी के लिए हंड्रेड रुपीज़ आपको पे करने होंगे और बाकी के लिए जो कैंडिडेट हैं उधर अदर वाले उनको कोई भी पे नहीं करना है। अब सबसे पहले बात आती है, आपको यहाँ पे नोटिफिकेशन पे जाना है, यहाँ पे क्लिक करना होगा, आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे चले जाएंगे, ठीक है, यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आप सबसे पहले तो जाएंगे जो फर्स्ट है नोटिफिकेशन वाला लिंक यहाँ पे, उसके बाद सर्कल वाइज पोस्ट नोटिफिक नोटिफाइड पे क्लिक करेंगे तो ये आपके पास जो है इनका सर्कल वाइज जो डिटेल है वो ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पे आपको थोड़ा सा जूम करके दिखा देता हूँ। अब कैंडिडेट्स के क्वेश्चन क्या क्या थे कि सर क्या हमें अदर स्टेट से अप्लाई करना चाहिए, हम कर सकते हैं नहीं कर सकते हैं, पहला क्वेश्चन तो यही है। तो यहाँ पे अगर आप सर्कल देखें, सबसे पहले तो सर्कल है आंध्र प्रदेश, ठीक है, और उसके अंदर जो लैंग्वेजेस हैं वो तेलुगु, ठीक है। अब सबसे ज़्यादा जो पोस्ट आउट की गई हैं वो आउट की गई हैं यूपी के अंदर, ठीक है, उत्तर प्रदेश जैसे कि आपको पता ही है सबसे ज़्यादा पोस्ट इसके अंदर आउट की गई हैं। आप यहाँ से अगर मैं आपको दिखा देता हूँ थोड़ा सा जूम करके कि यहाँ पे जो उत्तर प्रदेश है वहाँ पे सबसे ज़्यादा जो पोस्ट है वो आउट इस बार जो है इन्होंने की हैं। सो अब अगर हम बात करें इसके अंदर, अगर मैं यहाँ से अप्लाई करना चाहता हूँ तो यहाँ की जो लैंग्वेज है उन्होंने रिक्वायर्ड है वो है हिंदी, ठीक है। तो इसके अंदर seven thousand nine hundred eighty seven post जो है टोटल आउट हुई हैं, राइट। सो अब कैंडिडेट्स के क्वेश्चन है सर अगर मैं अदर स्टेट से अप्लाई करूं, अगर हम बात कर लेते हैं तेलुगु आंध्र प्रदेश की बात कर लेते हैं कि आंध्र प्रदेश से मैंने अप्लाई करना है, यहाँ पे twenty four hundred eighty vacancies है, राइट। तो कोई भी यहाँ इस स्टेट से अपने स्टेट्स को छोड़ के इस स्टेट से अप्लाई करना चाहता है तो उसके पास जो लैंग्वेज है वो तेलुगु आनी उसको ज़रूरी है, क्योंकि तेलुगु एक लोकल लैंग्वेज है आंध्र प्रदेश की। तो आपको अगर वो नहीं आती है तो आगे वाले स्टेप में जाके आपकी उसके अंदर जो है आप डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे, क्योंकि आपको लोकल लैंग्वेज ही नहीं आती है। हाँ, आप ऐसा कर सकते हैं कि आप अगर किसी और स्टेट से हैं जिसमें हिंदी, जैसे हिमाचल प्रदेश से हैं आप, राइट, तो आप अगर यहाँ से अप्लाई कर रहे हैं, बिहार से अप्लाई कर रहे हैं, यहाँ पे हिंदी आपको आती है तो आप इसके अंदर अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन मैं आपको यही गाइड करूँगा कि आप अपने लोकल, जैसे मैं अगर बात करूँ कोई पंजाब से है तो हरियाणा से अप्लाई कर रहे हैं तो वो पंजाब से ही अप्लाई करे। ऐसा नहीं है कि किसी अदर स्टेट में ज़्यादा वैकेंसीज हैं तो वहाँ पर आपके सिलेक्शन के चांसेस ज़्यादा हो जाएंगे, ऐसा नहीं होता है। अगर वहाँ पर अगर आप देखें तो वहाँ पर आपका जो है कंपटीशन भी उतना ही ज़्यादा हो जाएगा, राइट। तो आपकी उसके अंदर सिलेक्शन होना जो है उसके अंदर बहुत मुश्किल हो जाएगा। तो आपको अपनी स्टेट देखनी है जहाँ की लोकल लैंग्वेज आपको आती है। Let's suppose अगर मैं बात करूँ पंजाब से है तो मुझे पंजाबी आती है तो मैं यहाँ पे पंजाब से ही अप्लाई करूँगा, राइट। मुझे क्योंकि ऐसा है क्योंकि मुझे लोकल लैंग्वेज तो आती ही आती है और वहाँ पे अगर मेरी सिलेक्शन होती है तो मेरे लिए ज़्यादा ईजी रहेगा।
अगर मुझे हिंदी भी आती है तो मैं राजस्थान से भी अप्लाई करने को कर सकता हूँ, लेकिन आपके चांसेस ऐसा नहीं है कि ज़्यादा हो जाएंगे वहाँ से अप्लाई करने से। आप अपने ही स्टेट से अप्लाई करिए, वो आपके लिए ज़्यादा ईजी रहेगा। तो और आप अप्लाई कर सकते हैं, आप इसे ऐसा नहीं है कि आप अप्लाई बिल्कुल ही नहीं कर सकते, कर सकते हैं दूसरे स्टेट से, लेकिन मैं आपको यही सजेस्ट करूँगा कि आपके चांसेस आपकी स्टेट में ज़्यादा रहते हैं तो आप अपनी स्टेट में अप्लाई ज़रूर से करिए। तो यही मेन मेरा जो मोटिव था आपको समझाने का कि जो आपकी लोकल लैंग्वेज आपको आती है जिसकी भी, उसी स्टेट में आप अप्लाई करिए ताकि आपको आगे जाके किसी तरह की कोई जो प्रॉब्लम है वो ना आए। तो जैसे कि आपको पता ही स्टेट वाइज है, तो आपको जिस भी स्टेट के लिए अप्लाई करना होगा, जब आप वहाँ पे सिलेक्ट करेंगे तो आपको वहाँ पे स्लेट जो स्टेट है वो भी सिलेक्ट करनी होगी शुरू में ही। सो उसी के अकॉर्डिंगली अप्लाई करिएगा। बाकी अदर कोई डाउट है आपका तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। बाकी नेक्स्ट वीडियो फिर से लेके आऊँगा अगर कोई भी कमेंट्स आपके आते हैं तो। ये था आज का नोटिफिकेशन। अब मैं आपको मिलूंगा नई नोटिफिकेशन के साथ नई वीडियो के अंदर। तब तक के लिए धन्यवाद जी।